हेलो माय व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? तो जैसा कि आप सब जानते हैं, ठंडी तो अच्छी खासी पड़ रही है। तो ठंड के मौसम में litti chokha का अपना ही मज़ा है, Bihar special. चलिए बनाते हैं।
तो इसे बनाने के लिए ये देख लीजिए, मैंने लिया है यहाँ मैदा, आप आटा भी ले सकते हैं।
सबसे पहले आटा बना लेते हैं।
उसमें टू टेबल स्पून ऑयल, अजवाइन, मंगरेला, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। अब इसे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से गूंद लेंगे, है ना। चलिए जब तक ये गूंद रहा है, आप ये बताइए कि कैसे हैं आप सब, कैसा लग रहा है आपको हमारा ये वीडियो बनाना? अच्छा तो लग रहा है ना? अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, इससे मुझे भी मोटिवेशन मिलेगी आगे आपके लिए और भी बहुत कुछ लाने को, है ना। प्लीज़ सपोर्ट मी, ठीक है। तो हाँ, यहाँ अब मैंने धीरे धीरे करके आटा गूंद लिया है। इसके बाद मैं इसे थोड़ी देर के लिए ढक कर रेस्ट करने दूंगी, है ना। ऊपर से थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर देंगे, जिससे हमारा आटा सॉफ्ट रहेगा, और उसके बाद इसे ढक देंगे।
तो आटा लगा कर रख दिया है हमने। अब हम तैयारी करेंगे सत्तू की। ये सारी सामग्री चाहिए, ये आप देख लीजिए, धनिया, प्याज, लहसुन, अदरक। जैसा कि आप देख सकते हो, यहाँ मैंने लिया है सत्तू। मैंने कोई माप नहीं रखा, बस अंदाजे से ले लिया है। तो आप भी अंदाजे से ले लीजिए। उसमें डाला है बारीक कटा हुआ प्याज, अनियन। जी हाँ, ये थोड़ा सा क्रंचीनेस देता है, फ्लेवर भी ऐड करता है। फिर मैंने डाला है बारीक कटा हुआ धनिया, जी, कोरिएंडर लीव्स। उसके बाद डाला लहसुन बारीक काट करके, आप चाहो तो घिस कर भी डाल सकते हो। फिर अदरक डाला है मैंने। अब हरी मिर्च, अच्छा हरी मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग डालना, अगर आपके घर में बच्चे हैं तो आप नहीं भी डाल सकते। बहुत लोग इसमें चाट मसाला डालते हैं, आमचूर डालते हैं। यहाँ मैंने ऐड किया नमक। अब मैं डाल रही हूँ लेमन, ठीक है। थोड़ी सी पड़ेगी इसमें अजवाइन, मंगरेला, और बस। अब ये पड़ेगा सरसों का तेल, कच्ची घानी वाली सरसों का तेल। अब इसे अच्छे से मैश कर ले। अब चलिए बनाते हैं हम चोखा, भरता जो बनता है स्पेशल Bihar स्टाइल। तो उसके लिए भंटा वाला बैगन चाहिए होता है। ये देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, इसे हमारे यहाँ भंटा बैगन कहा जाता है। आपके यहाँ या क्या कहते हैं, प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। तो ये बैगन से भरते बहुत अच्छे बनते हैं, नहीं हो तो आप ऐसे वाले ले सकते हैं। इसे बीच से चीरा लगाकर आप देख लें कि अंदर कोई कीड़ा वगैरह तो नहीं लगा हुआ है। और इसमें इंसर्ट कर देंगे लहसुन, और बस हल्का सा ऊपर से ऑयल ग्रीस कर दें। ऑयल ग्रीस करने से होता क्या है कि आपका जो छिलका होगा वो काफ़ी अच्छे तरीके से उतर जाएगा। जब आप इसे रोस्ट करोगे ना आग पे या फिर गैस पे, देखो यहाँ मैं गैस पे सेक रही हूँ, इसे जब रोस्ट करते हो ना तो छिलका बहुत ईजिली उतर जाता है, इसलिए ऑयल लगाना ज़रूरी होता है। तो बस यहाँ मैंने ले लिया बारीक कटा हुआ धनिया, प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। तो चलिए देखते हैं। एक बड़े बाउल में जो पोटैटो बॉयल करके रखे थे आलू हमने, वो लिया और जो बारीक कटा हुआ धनिया, प्याज वगैरह था वो लिया और उसे अच्छे से मैश कर देंगे। और इसी में हम लोग ऐड करेंगे जो हमने बैगन को भुना है, उसे अच्छे से पील कर लेंगे, उसे पील ऑफ कर लेंगे। वो बहुत ईजिली निकल जाता है, आप देख सकते हो ऑयल लगाने से। तो बस उसे निकाल कर उसे भी ऐड कर लेंगे और टमाटर को भी जो हमने गैस पर भुना था और सभी को अच्छे से मैसर से मैश कर लेंगे और उसमें डालेंगे तड़का। तड़के के लिए हम तेल में लहसुन, जीरा पकाकर मिर्चा डाल लेंगे। और ये देखिए तैयार है हमारा बाज़ार से भी अच्छा भरता। तो चलिए अब प्रिपेयर करते हैं लिट्टी। लिट्टी बनाने के लिए जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हो, आटे की लोई को कटोरी के शेप में बनाएँगे और उसमें हम फिलिंग डालेंगे जो हमने सत्तू से बनाया था और उसके बाद उसके मुंह को अच्छी तरह से सील कर देंगे ताकि वो निकले नहीं, है ना। और उसके बाद उसे अच्छे से सील करने के बाद हम ऐसे ही बहुत सारे बना लेंगे। देख रहे हो, मैंने ऐसे ही बना कर रख लिया है और उसे अब डीप फ्राई कर लेंगे। आप चाहो तो अगर आपके पास अंगीठी है, कोयला है या अवन है तो आप उसमें भी बना सकते हो। अगर आप कहोगे तो इसे कुकर में या फिर अप्पे का जो स्टैंड होता है उसमें भी मैं बनाना बताऊंगी, पर मेरे यहाँ बच्चों को पसंद है फ्राई किया हुआ तो मैं फ्राई बनाती हूँ। तो बस इसे फ्राई करें और बस गर्मा गर्म सर्व करें घी के साथ, साथ में भरता, सब्जी, चटनी, एज you wish. आप बनाते हैं या नहीं बनाते हैं, बनाते हैं तो कैसे बनाते हैं प्लीज़ कमेंट डाउन कीजिएगा। और अगर नहीं बनाया है तो एक बार मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अगर आपको पसंद आए तो please like, comment, share, subscribe my channel. Bye bye. If you like it my video please like, comment and share my channel. Bye bye, thanks for watching. मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। बाय।